नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी हमारे सभी दर्शकों को अंतर राश्ट्रे योग दिवस की हारदिक शुपकामना है। जहां अंतर राश्ट्रिय योग दिवस बेहदी धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। अगर साथ ही आपको बताते चले तो कहीं न कहीं अब योग को लेकर लोग भी काफी जादा सतर्क नजर आ रहे हैं। अग्भी काफी जादा योग को महत्व देते हुए नजर आ रहे हैं। फिर चाहे वो युवा हो फिर चाहे वो बुजर्गों फिर चाहे वो हर उम्र दराश्टी हो। सभी योग को बेहदी महत्व देते हैं। वैस खबर पर जादा जानकारी के लिए गोरकपूर से हमारे सम्माद दाता हिमान्श जुर्चिक हैं। हिमान्श अगर आज देखा जाए तो पूरा विश्व जो है वो अंतरराश्ट्य योग दिवस मना रहा है। तो इस वक्त गोरकपूर में कैसा नजारा देखने को मिल रहा है इस मौके पर। तो लाज के साथ पूरी करता से यहां पर मना रहे हैं योग दिवस पर बढ़ चल से लोगों ना हिंचा लिया है। नमस्कार जिन लेगर के पड़ आयाम तक हर चीज़ यहां पर यहां पर दिये हैं हजार ओंते हम यहां पर कुछ करे हुए हैं और यहां पीसे भी लोग दो कर रहे हैं और साथ में ही विश्यो गुरू के साथ लिए हैं कि हम पूरी तरह से भूल ने के साथ योग गुरू तो जाइबती बात है कि आज कई जूम को जो है योग दिवस की रुपे मनाया जाता है विशु योग दिवस की रुपे मनायाता है दराश्टी असतर पेशको पुर है तो लेकिल गोरफुर में जिसे हजारों की पंच्या में लोग जुखे हुए है हर जग़ अपने करसे तो यहां आरोग मंदरी का अस्थान है और यहां पूरी तरह से योग में लगे हुए है लोग ही वानशों के दिगा जय तो साल 2015 में अंतरराष्ट्य योग दिवस की शिरुआत हुए थी और आज अजय हमारे का फुद यहां पर दॉक्र राहूल बोड़ी चुड़े हैं और हम उनके बात करने की तोशिश्च पते हैं डॉक्तर अब बताएं कि योग से किस तरह से लाग निल को यह इन पूरे शरीट करता है नहीं आत्मा और आपके शरीर मन सब में आपका फाइदा करता है कि योग जो प्रसिक्षक है उनके साथ मुझूद है तो आज कल के लोगों में यह देखने को मिल रहा है क्योंने का प्रबलम बहुत जादा होता है या जो बच्चे है उनका माइंड स्टेबल नहीं होता है पढ़ाई के टाइम पे तो एक आगरता लाने के लिए और जो पे पेट की तकलीफे हैं उनसे बचने के लिए क्या कुछ योग जो है वो लोग करे जिनसे सारी तकलीफों से वो निजात पा सके है योग की सबसे अच्छी चीज यह है कि छोटा बंचा से लेकर एक आप्सी साल का बुदूर्सक्त जो चाहें वो उसे करता है सबसे अच्छी कि यहां दो महिना योग करने के बाद बच्चों का क्लास में नंबर बढ़ गया वो अच्छे से बैच पाई जो उनकी स्कूल पर शेकाटे आरें की यह ऑनलाइन क्लास में बच्चे इधर उबर देख रहे हैं वो अपना कंस्टेशन बेटर कर पाई योग सब के लिए है औ नियत नियत रूशे करने से सब्सक्राइब हो रहा है तो अब बच्चाब और लोगों को इसमें हार्ट की बहुत समस्या रहे है हार्ट को स्टॉंग बनाता है हमाई ब्लड वेसल को ही मज़ूद बनाता है इसकी परक्ची बास यह है कि यह आपको जो बैक कोले स्टॉल उसको कम करने लिए बहुत लाथकारी है और आप योग करने से रिलाक्स होते हैं और जहां आप रिलाक्स होना शुदू करते हो नही है और जो प्रोन का पकाल था कोरोन ने लोगों को मेंटली बहुत ज़ादा परेशान किया है और कहीं वो फिजिकली फिट रहने के लिए उनके पास मैदान नहीं थे उनके पास जिन नहीं था तो इस दौरान योगा क्या कुछ महत उनके जीवन में नज़र आया? करोना होने के बाद जिनके शरीर में डिपनेंट परेशानियां शुरू जीवन मतलब बहुत सारी दवाईयां था उसके साइट इपको कम करने के लिए लोग योग का प्रेशान किया था तो योग जो है एक ऐसा साधन ता जिसने लोगो को कही ना कही उत्साह भड़ने का काम क में जोज परड़ने का काम किया कुछ एविफ्वत्र बिल्कुल योग जो है कही ना कही लोग प्राइद करता है योगों चयातरु जू है वह इन पर रुदिपने के प्रतिम आती है शुरू नहीं को चरवत्ती है इस पलेज ब्रेशा की नजा जलीक निघात गरतिक है एसक योग कोशिश तो कर रहे हैं कि वो दिन चर्या मिले कर रहे हैं लेकिन अभी भी ग्रामेड इलाके ऐसे हैं जहां पर लोग जो है वो योग ठीक धंग से डेली नहीं करते हैं तो उनको जागरुक करने के लिए हम और क्या कुछ कर सकते हैं जिससे वो योग के प्रती और जागरुक हो कर दो याद है दो जार उन्नीस में हम चुशोगी पूरा मैदान हमारा धर गया लोगोंने पिर हमें ऑनलाइन हो जो लाइब लगोंने तो लाइब देखा था तो आप फूच एक शची बात योग की हैं योग आपको इसमें किसी चीज की जरूवत नहीं है आप एक चटाई इसकी जागरूता आप जैसे पटर का इस देखा देखा देखाप देखा देखी पुन्नी लोग कर चारह है इसका असा फाइदा बता रह घर रहें तो उनके अडुतीरी एक्सराइटीज हो रहे हैं करने के लिए प्रिंट मीडिया, इलेट्रानिक मीडिया इसके बारे में बहुत डीटेल में लिख रहा है, तो लोग पढ़ कर इसके बारे में जागरूप हो रहे हैं और योग दीज़ को रहे हैं ग्राउंड जीरो पर मौझूद थे जहां उन्होंने योग दीवस को लिकर एक डॉक्टर से बात की साथे साथ जो लोगों के मर में प्रेशने थे जो आज कल के युवा, जो आज कल की पीडी इस दोरान तमाम कई दिक्कतों से होकर गुजर रही है, उसके लिए भी डॉक्ट साथ मनाय जा रहा है, साथ ही एक महतोपूर बात जो आपको यह हम बताते चले कि इस बार अंतरराश्टे योग दिवस आठवी बार मनाय जा रहा है, यानि किसकी शुरुआत साल दो हजार पंद्रा, 21 जून साल दो हजार पंद्रा से अंतरराश्टे योग दिवस की गाउं से लेकर शहरों तक तमाम जन्पदों तक अब योग दिवसं की धूम देखने को मिल रही है लोग आपने स्वास की प्रती सतर खो रहा हैं लोग अपने हेल्थ की प्रती सतर खो रहा हैं क्योंकि आजकल का जमना जो भी वो परिशानी से गुजर रहे है उससे कही ना कही निजात मिलती है और योग सिर्फ मेंटरली नहीं लोगों को फिजिकली भी बेहद फिट रखने का काम करता है कापाल भातिया अनलोम विलोम ये सारे ऐसे योगा है जिससे कही ना कही लोग अपनी दिन चर्या का भिस्ता बनाते हुए नजर आ रहे हैं जिससे कि लोग जादा से जादा स्वस्त हो सके फिलाल रुकते हैं एक छोड़े सब्रेक के लिए आप देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार